ओम शान्ति बुद्धिदाता परमात्मांकर स्रिष्ट ज्यानत द्वारा निजकु बुद्धिवान करी गढ़ी तुल्थिवा परमात्मांकर समस्त आत्मिक संतानमानंकु सुभसकालर सुभभिननन सुस्वागतम सुप्रभात कुहा जाए खुशी जेसी खुराक नहीं गम जेसी रोग नहीं और थार खुशी भली खाद्या नहीं कि दुख्ख भली रोग नहीं भक्त सुधामांकर बंधुमाने थरे सुधामांकु कथा छलरे पच्यारीले तुमेत अत्यंत गरिवा दुई बेला पेट्ट पुरण करिवा तुमा पाई कस्ट सद्ध्य अटे तुथापी तुमर कोणसी सारीरीक असुस्तदा आदी नहीं अभशाद मद्यो नहीं यहार कारण आमकु कही बकी सुधामा कहीले जेते बेले मुन्नी जकु प्रभुंकु समर पण करी देई छी तो ये सरीर कथा सेही मुझी बिल से सारा जगतर कथा बुझी मद्यों सबु बले स्मित हास्य दुछन्ति तांक सानिध्यकु मुझ अनुभव करी सर्वदा खुशीर भोजन करुछी सेही थीरे तो मुर मन आउ पेट उभवय पुरी जवची कही बाबा हुल्य कि खुशी भली अउसध ही नहीं बर्तमान सिव बाबा कहुचन्ति मधूर संतान गण जेउं खुशी तुमकु मोठारु प्रात्तहिव ची तहा समस्तन कुदेई चाल तुमकु सुख आउ सान्ती बांटिवार धन्दा करीवार अची बर्तमान एई दुख्ष असान्ती पुर्ण दुनियार अबसान हुई सुख आउ सान्ती पुर्ण दुनियार स्तापन आहेव ची जेहेतु सुखसान्ती र सागर पिता तुममानंकु सेही भली दुनियार जुग्यार जुग्यो करू छन्ती अर्थात सेठाकार दोईबी संस्कार र सिख्या देई दोईबी दुनियार अधिकार प्रदान करू छन्ती तेनु एबे तुममानंकु एही समय ठारुही सेही सस्कार कु धारण करिवा पुर्वक समस्तंकु एही सत्य ज्ञान प्रदान करी सुखसान्ती र अधिकारी करीवा दर्कार एही सुरुष्टि नाटक अनादी अभिनासी अटे कल्प पूर्वभ भली जेते बेडे जहा घटी थिला अभीकल बर्तमान तार पुनरा बृति ही चाली छिमात्र प्रत्येक अभिनेता तांकर अभिनय करी चाली छन्ती ठेक पुर्व कल्प भली एथिरे किछेवी नुतनत्व नाहे। तेनु काहार अभिनयकु देखी। दुख्षी तहेबा, आश्चज्य हेबा, कुरोधी तहेबा, बाव्यथी तहेबार नाहे। एही ड्रामा सयं रचाइता परमात्मांकु मध्या पसंद। जेट ते वेले रचाइतांकु पसंद हे उची, तेवे तुमा संतान मानंकु अवस्य पसंद हेबा कथा। तुमा मानंकु कोण सी कथारे विरक्ति भावा आणिवा उचीतनु हे। एही दुख्ष, सुखर, नाटक, अधी चमतकार भावरे रचना करा जाई छी। एथीरे हार जित्र खेलो चाले छी। एहाकु भूल बाख्षरा पबली कुहा जाई पारिवना ही। सुख अर्थात दिन, दुख अर्थात रात्री। जे परी प्रक्ते हो, दिन राती ही चाली छी। उभयर आवस्यकता मध्य रही छी। आमे तो एपरी कही पारिवा नही। इखाली दिन हेव। बाखाली रत्री हेव। कारण दिन रे सुरुष्टी चल चन चल हेव कर्म खेत्ररी। एवंगरात्री विश्राम पाई आवस्यकत। सेही परी एही सुरुष्टी नाटकर अधा कल्प अर्थात सत्य आव त्रेतया दुई जुग सुखर समय दिन एहा मध्य भला। तो द्वापर आव कली भक्ति मार्गम अध्या भला। तेवे एही अभिनाशी नाटकरे जेऊ पाट मिली छी। ताकु जेऊ माने खुशीरे अभिनर करंती। सेमाने बहुत मजारे रुहंती। खुशीरे रुहंती। सेमानन कर बुद्धी सबु थिरे भर पूर हेई रही थाय। बाबान का समान महादानी होई। ज्यान दान पुर्भक सुखसान्ति र सम्पति दान करिवा कुहब। ज्यान कु धारण करि पूनि अन्यमान कु धारण करिवा कुहब। बेहद नाटक कु देखी सर्वदा हर्शित रहिवा कुहब। प्रभुंकर लिळा एवं सुर्ष्टि नाटक केते विजित्र एहाको स्मरण करि खुशीरे रहिवा कुहब। सिवबाबा कहुचंती पुरुशार्थ करिवा सहित जोगर प्रयोगर विधित्वारा अन्यमान कर मनब्रुतिकु परिवर्तन करि सदा विजयी हुआ। कथी तो अची एवं सास्त्र पुराणरे अनेक मध्यं दृष्टांत अची मुनिरु सिमानंकर जे सेमाने तांकर तपो साधनाद द्वारा तपो बलत द्वारा हिन्स्र प्राणिंकु मध्यं सान्त करिएद उथिले सेमानंकु बशा करिदे उथिले। एपरीकी परिवेशकु मध्यं तत्त्यकु मध्यं सेमाने अधिन करिदे उथिले। तेवे जोगर सक्ति एते प्रभावस प्रभावस आली एई थिरुहीं प्रमानित है जाउची। उरुशार्थ ही फळप्राप्तिर धरनी प्रस्तुत करिदाए। सेथी पाईं एहा मध्यं जरूरी अटे किन्तु उरुशार्थ करिवास हीता जोगर प्रयोग द्वारा समस्तंकर मनव्रुति को परिवर्त न करा। ते बेजाई सफलता निकटवर्ति है पारिवा। द्रूढ निष्चय एबं जोगर प्रयोग जे कोनसियात्मार बुद्धि को परिवर्त न करी पारिवा। जोगर प्रयोग द्वारा ही बीज स्वरुप परमात्मा निराकार सिवपितांकु प्रत्यक्ष्य करी पारिवा। ते बेजाई बीजाई भवर बरदान प्राप्त द्वारा पुन्यर पुन्जी जमा करुथिवा आत्मा ही पुन्यात्मा अटन्ति। तेबे एही सबु कथार गुरुत्यकु उपलब्धी करी बर्तमान एही स्रेष्ट पुरुशार्थरे निजकु ब्रती करीबा आवस्यक। आच्छा आजी पाईं एई ठारे आमे मने बिरामनेवा आसंताकाली उनस्च आमे आत्मा मने एकत्रित हेवा सेही परम कारुणिक परमात्मान कर आवकिछिय अमुल्यम्हावक्य कुस्रवन करीबा निजजीवन औरे धारण करीबा निजर तथा सारा विश्वर कल्यानर थे पुरुशर्थ करीचालीबा बास्यवा करीचालीबा ओम शंदी ओम शंदी ओम शंदी ओम शंदी